ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि कल है सोमवार की अष्टमी का बहुत ही विशेष दिन और आपकी कोई ऐसे विषय मनोकामना जो बहुत दिनों से अधूरी है तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। बस बेलपत्र को आपको सजाना होगा, छोटा सा उपाय है, आपकी जो भी विश होगी पूरी ज़रूर होगी। कैसे करना है इस पूरे उपाय को बताऊंगा बात, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। स्क्रीन पर क्या दिख रहा है आपको? एक बेलपत्र दिख रही होगी। अरे दिख रही है तो आपको एक बेलपत्र की ज़रूरत होगी, ज़्यादा नहीं लेना, जो कि कहीं से कटा पिटा हुआ नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक बेलपत्र ले लिया, साथ ही साथ आपको उस एक बेलपत्र को लेके पहुंच जाना होगा बेल पेड़ के नीचे, उसकी छांव में लेके आपको पहुंचना, वहां पर जाके बैठना। और बैठते टाइम क्या करना होगा, अपना दाहिना हाथ यानी राइट हैंड इस तरीके से आगे करना। ये तो मैंने गलती से लेफ्ट लगा दिया, आप अपना राइट हैंड आगे करना और जो एक बेलपत्र आपने लिया है उसको अपने हाथों पे रखना कुछ इस तरीके से। इस तरीके से मतलब कि जो बड़ी वाली उंगली आपकी होती है उस पर बड़ी वाली पत्ती टच होनी चाहिए, एक अंगूठे को हल्का सा टच होना चाहिए छोटी वाली पत्ती, और एक पत्ती आपकी इस साइड पे होनी चाहिए कुछ इस तरीके से, जैसा स्क्रीन पे दिख रहा है। अरे दिख रहा है तो इसी तरीके से रखना और आपको अपना हाथ बेल पेड़ के नीचे रख के आपकी जो भी मनोकामना हो, जो भी व्यथा हो, आपको कह देनी है, ठीक है। कह दिया आपने, उसके बाद उस एक बेलपत्र को ले जाना महादेव के शिवलिंग के पास। शाम के टाइम पे प्रदोष काल में ही सारे काम को करना होगा। जाना, फेस रखना अपना उत्तर दिशा की तरफ, नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ, और जो एक बेलपत्र होगी महादेव के शिवलिंग के ठीक ऊपर अपनी मनोकामना को कहते हुए समर्पित करना। समर्पित करोगे तो डंडी होनी चाहिए माता अशोक सुंदरी की तरफ, और जो पत्ती होगी वो होगी आपकी तरफ, कुछ इस तरीके से समर्पित करना, ठीक है। समर्पित जब आप कर रहे हो तो आपको अपनी मनोकामना बोल करके ही उस एक बेलपत्र को समर्पित करना है। उसके बाद एक लोटा शुद्ध जल उसी बेलपत्र के ऊपर आपको चढ़ा देना होगा। यकीन मानिए, जो भी व्यक्ति बेल पेड़ के नीचे अपने हाथ में बेलपत्र को रख के अपनी मनोकामना वहां पे बोल करके और बेलपत्र यहाँ पे समर्पित कर देता है, उसकी जो भी इच्छाएं होती है महादेव पूरी ज़रूर करते हैं। मैंने कोशिश की बहुत ही आसान भाषा में आपको बहुत अच्छा समझाने की, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें। कुछ पूछना हो नहीं समझ में आए, नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।